नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। बड़ी खबर, केंद्र सरकार ने किसानों को दो टूक जवाब दे दिया है कि कानून में कोई कमी नहीं है और अब अगली बैठक नहीं होगी। आपको बता दें, आज किसान संगठनों और केंद्र सरकार के बीच ग्यारहवें दौर की बातचीत हुई है, लेकिन ये बातचीत भी बेनतीजा निकली। लगातार किसान अपना अड़ियल रवैया नहीं छोड़ रहे हैं, वहीं सरकार की तरफ से एक के बाद एक तमाम जो प्रस्ताव हैं वो किसान संगठनों को दिए जा रहे हैं, लेकिन तमाम चीजें बेनतीजा ही निकल रही है। और एक बार फिर से ये ग्यारहवें दौर की बातचीत किसान संगठन और साथ ही केंद्र सरकार के बीच हुई, लेकिन पूरी तरीके से बेनतीजा निकली, जिस पर कृषि मंत्री narendra singh tomar ने साफ तौर पर कह दिया है किसानों को कि इस कानून में कोई कमी नहीं है और अगली बैठक अब नहीं होगी, उसके लिए कोई भी नई तारीख का ऐलान नहीं किया गया है। और साथ ही कहा गया है कि इससे बेहतर और कुछ वो नहीं कर सकते हैं। आपको बता दें, सरकार ने किसान संगठनों को इस नए कृषि कानून में संशोधन की बात कही है। इसके अलावा कहा है कि अगर किसान संगठन कुछ सुझाव देना चाहते हैं या बदलाव कराना चाहते हैं तो उसके लिए केंद्र सरकार तैयार है। एक प्रस्ताव दसवें दौर की बातचीत में सरकार की तरफ से किसानों को दिया गया था कि डेढ़ साल तक वो कानूनों, जो कानून है कृषि कानून, इस पर स्टे लगा सकते हैं और इस बीच एक कमेटी का गठन करके इसका हल निकाला जा सकता है। ये प्रस्ताव किसान संगठनों को दिया गया था, लेकिन इससे भी उन्होंने मानने से इनकार कर दिया है। यानी सरकार तमाम कोशिशें मध्यस्थता की कर चुकी है, लेकिन तमाम तरीके से किसानों का अड़ियल रवैया है, किसान संगठनों का अड़ियल रवैया है, जिसकी वजह से कोई भी नतीजा नहीं निकल पा रहा है। एक बार फिर से ग्यारहवें दौर की बातचीत में भी किसान संगठनों ने वही बात दोहराई है कि वो कानून रद्द करने के अलावा कोई विकल्प नहीं चाहते हैं, कानून रद्द होगा तो घर वापसी होगी। लेकिन सरकार ने भी आज सख्त संदेश तमाम किसान संगठनों को दे दिया है। अपना सख्त रवैया दिखाते हुए कृषि मंत्री narendra singh tomar ने कहा है कि इससे ज्यादा वो कुछ नहीं कर सकते हैं और प्रस्ताव पर किसान संगठन विचार करें। अगर आने वाले वक्त में वो कोई फैसला ले पाते हैं तो आने वाले वक्त में सरकार बातचीत करने के लिए तैयार है। किसान संगठन सहयोग कर रहे हैं, उसके लिए उन्होंने उनका आभार व्यक्त किया, लेकिन एक कड़ा और साफ संदेश तमाम किसान संगठनों को दे दिया है जो लगातार अपना अड़ियल रवैया अपनाए हुए हैं। आपको बता दें, ग्यारहवें दौर की बातचीत आज delhi के विज्ञान भवन में हुई है, जहां तमाम जो केंद्रीय मंत्री हैं, कृषि मंत्री, इसके अलावा भी कई मंत्री मौजूद रहे हैं इस मीटिंग में और किसान संगठन के नेता मौजूद रहे और दोनों के बीच जो बातचीत हुई वो आज भी बेनतीजा निकली। जो किसान संगठन है उन्होंने सरकार के प्रस्ताव को मानने से इनकार कर दिया और एक अड़ियल रुख एक बार फिर से देखा गया। लेकिन इस मीटिंग से बाहर निकलते हुए किसान मजदूर संघर्ष समिति के एस एस पंधेर ने यह कहा है कि कृषि मंत्री ने हमें साढ़े तीन घंटे तक इंतजार करवाया और वो किसानों का अपमान है। जब वो आए तो उन्होंने हमसे सरकार के प्रस्ताव पर विचार करने के लिए कहा। तो यानी साफ तौर पर उन्होंने ये कहा कि दरअसल कृषि मंत्री ने आज उन्हें साढ़े तीन घंटे इंतजार करवाया है, इससे उनका अपमान है। लेकिन सवाल उनसे ये पूछा जाना चाहिए कि आखिर इतने महीनों से वो delhi की सड़कों को ब्लॉक करके रखे हुए हैं, लोगों को इतना परेशानी हो रही है, लोग साढ़े तीन घंटे क्या पता नहीं कितने घंटे दूसरे रूट से होते हुए अपने घर तक पहुंच रहे हैं। delhi की जनता से अगर पूछा जाए कि वो किस तरीके से इस kisan andolan के चलते बेहाल है तो वो अपना हाल जरूर बताएगी। तो इस बात की फिक्र उनको नहीं है, लेकिन साढ़े तीन घंटे जो कि कृषि मंत्री ने उन्हें इंतजार करवाया तो उन्हें उसमें अपना अपमान लग रहा है। लेकिन इतने महीनों से जो वो delhi की सड़कों को बंद करे हुए हैं, उससे आ, उसका जवाब वो दें कि आखिर कितने घंटे का इंतजार वो delhi और साथ ही तमाम राज्यों के लोगों को करवा रही हैं। तो लगातार जिस तरीके की असमंजस की स्थिति इस बातचीत को लेकर भी बनी हुई थी, ग्यारहवें दौर की ये बातचीत थी जिसमें ये उम्मीद जताई जा रही थी कि कुछ नतीजा निकल सकता है, लेकिन ये किसान संगठनों का ही एक अपना अड़ियल रुख है और लगातार जो तमाम सरकार की तरफ से प्रस्ताव दिए जा रहे हैं उन्हें वो खारिज करते जा रहे हैं। और अब जब सरकार ने कहा है कि वो स्टे लगा सकती है डेढ़ साल तक, इस पर भी उन्होंने मानने से इनकार कर दिया, तो किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंच रहे हैं। वहीं अगर इनसे बात की जाए तो 26 जनवरी की जो ट्रैक्टर परेड को लेकर किसान संगठन और delhi पुलिस के बीच जो बातचीत हुई वो भी बेनतीजा निकली और delhi पुलिस ने आखिरकार उन्हें अनुमति नहीं दी। साफ तौर पर कहा कि सुरक्षा कारणों के चलते उन्हें अनुमति नहीं दी जाती है। तमाम तरीके से झटका किसान संगठनों उनके नेताओं को लग रहा है, लेकिन बावजूद इसके जो अपना रुख है वो उन्होंने साफ तौर पर अड़ियल बना रखा है कि ट्रैक्टर परेड होगी। राकेश टिकैत जो कि भारतीय किसान यूनियन के नेता हैं, उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि सरकार चाहे तो नहीं हो सकती है अगर सरकार इन कानून को रद्द कर दे, इसके अलावा वो कोई विकल्प नहीं चाहते हैं। तो मध्यस्थता कराने की कोशिश सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी की जा रही है, लेकिन देश की सर्वोच्च अदालत पर यही किसान संगठन, यही किसान नेता तमाम सवाल खड़ा करते हैं। वहीं केंद्र सरकार जब ग्यारहवें दौर की बातचीत यानी ग्यारह मीटिंग्स हो चुकी हैं, लेकिन ग्यारह मीटिंग्स में एक भी नतीजा नहीं निकल पाया है। वहीं सरकार की तरफ से कई प्रस्ताव रख दिए गए हैं, संशोधन से लेकर तमाम बातें सरकार की तरफ से कही गई हैं कि अगर कुछ भी बदलाव किसान संगठन चाहते हैं तो उस पर केंद्र सरकार मानने के लिए तैयार है, लेकिन किसान संगठन कृषि कानून रद्द करने के अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं चाहते हैं। तो केंद्र सरकार ने भी साफ संदेश आज किसान संगठनों को दे दिया है कि उनका अड़ियल रुख नहीं चलेगा।
लगातार जिस तरीके से जो सरकार और लगातार जिस तरीके से केंद्र सरकार किसानों से बातचीत कर रही है वो इसी वजह से कर रही है कि आखिर कुछ न कुछ नतीजा इसके जरिए निकल पाए, ये जो आंदोलन इतने महीनों से चल रहा है ये खत्म हो पाए, जो किसान ठंड में बैठे हुए हैं वो आ, अपने घर को वापस लौटें। लेकिन कुछ किसान संगठन के नेता ऐसे हैं जो अपनी राजनीति चमकाने के लिए, जो अपनी राजनीतिक आगे अपनी राह पकड़ने के लिए वो लगातार किसानों को बहकाकर फुसलाकर इस delhi के बॉर्डर पर उन्होंने डटा रखा है। और सबसे बड़े जो कहीं ना कहीं दोषी हैं वो वही हैं, क्योंकि लगातार वही लोग हैं जो किसानों को संबोधित वहां कर रहे हैं, तमाम बातें कह रहे हैं कि सरकार ये कानून वापस नहीं लेगी, उनका नुकसान होगा, तो तमाम तरीके से उन्हें बहकाकर वहां बैठा रखा है। तो एक सबसे बड़े जो कहीं ना कहीं दोषी हैं वो किसान संगठन हैं, उनके नेता हैं जो आने वाले वक्त में चुनाव के चलते अपनी सियासी रोटियां यहां सेकने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन देश के किसानों को भटकाने का काम भी उनके द्वारा लगातार किया जा रहा है। वहीं केंद्र सरकार ने अब साफ संदेश आज की मीटिंग में दे दिया है, इसके बाद कोई भी नई तारीख का ऐलान उन्होंने नहीं किया है। यानी साफ है कि केंद्र सरकार अपना रुख पर अब उन्होंने किसान संगठनों को साफ कर दिया है कि अब जो बातचीत होगी वो सरकार का जो प्रस्ताव है उस पर तमाम किसान संगठन विचार कर ले, विमर्श कर ले, उसके बाद ही कोई भी अगर नतीजा निकलता है तो वो आकर सरकार को बताएं, उसके बाद ही कोई बातचीत हो पाएगी। लेकिन फिलहाल सबसे बड़ा झटका आज किसान संगठन, उनके तमाम नेता जो कहीं ना कहीं अपने सियासी फायदे के लिए किसानों का अब तक इस्तेमाल करते आए हैं, उनके लिए जरूर है, क्योंकि अब तक वो कहीं ना कहीं ये चाह रहे थे कि सरकार जो है लगातार जो उनका अड़ियल रुख है उसके चलते दबाव में आ जाए और इस कृषि कानून को रद्द कर दे। लेकिन कृषि मंत्री narendra singh tomar ने यह भी साफ कर दिया कि कानून में कोई कमी नहीं है, संशोधन अगर चाहे तो किसान जरूर उन्हें सुझाव दे सकते हैं, हो सकता है, इसके अलावा कोई दूसरा विकल्प उनके पास भी नहीं है। आपको बता दें, आज की जब बातचीत के बाद, आज की जो मीटिंग हुई उसके बाद जब ये तमाम किसान संगठन के नेता, 40 किसान संगठन जो मीटिंग में शामिल हुए थे, उनके नेता जब बाहर निकले तो जरूर एक मायूस चेहरा था, क्योंकि वो अभी तक लगातार उनकी उम्मीद ये थी कि सरकार उनकी ये मांग मान लेगी, लेकिन सरकार के साफ संदेश के बाद आज कहीं ना कहीं मुरझाए हुए चेहरे दिखाई दिए। मीटिंग से बाहर निकलते हुए न सिर्फ भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत, बल्कि भारतीय किसान यूनियन क्रांतिकारी नेता सुरजीत सिंह, इसके अलावा भी तमाम किसान संगठन के नेता थे जिनके मुरझाए हुए चेहरे आज नजर आए, क्योंकि जो तमाम मंसूबे थे वो फेल होते नजर आए। उम्मीदों पर पानी केंद्र सरकार ने फेर दिया, क्योंकि साफ संदेश दे दिया कि कानून में कमी नहीं है और अभी अगले दौर की बातचीत के लिए भी कोई तारीख का ऐलान नहीं किया, इसलिए बड़ा झटका तो जरूर लगा है। और यही वजह है कि मायूस चेहरे आज इन तमाम किसान संगठनों के नजर आए हैं, क्योंकि अभी तक यही तमाम किसान संगठन हैं जो मिलकर इस kisan andolan को एक अलग ही मोड़ दे रहे थे। शुरुआत जरूर नए कृषि कानूनों के विरोध से हुई, लेकिन अब जिस तरीके से इसमें खालिस्तानी लोग और तमाम वो उपद्रवी नजर आने लगे हैं जो कहीं ना कहीं देश को तोड़ने की बात करते हैं, तो सवाल उठना लाजमी है। और आज भी मीटिंग से पहले जब वहां विज्ञान भवन के बाहर ये किसान संगठन के नेता पहुंचे, किसान पहुंचे, तो वहां भी आज एक तोड़फोड़ देखी गई कि किस तरीके से गाड़ी का जो शीशा था वो तोड़ा गया इन किसानों, जो किसान संगठन के जो नेता पहुंचे थे उनके द्वारा ही। तो ये तमाम चीजें हो रही हैं इस kisan andolan की आड़ में। इसका जवाब भी इन किसान संगठनों को देना होगा कि आखिर जो शांतिपूर्ण आंदोलन की बात कर रहे हैं, जो शांतिपूर्ण ट्रैक्टर परेड की बात कर रहे हैं, आखिर वो शांतिपूर्ण परेड कैसे होगी जब इस तरीके से उपद्रव इस kisan andolan की आड़ में मचाया जा रहा है। और आज की मीटिंग से तो ये साफ हो गया है कि अब केंद्र सरकार झुकने वाली नहीं है। किसान संगठन भले ही अपने अड़ियल रुख पर अड़े रहें, लेकिन साफ संदेश ये है कि कृषि कानून में कोई कमी नहीं है, सरकार की तरफ से कहा गया है। और वहीं अगले दौर की बातचीत की उम्मीद किसान संगठन छोड़ दें, ये भी साफ संदेश दे दिया गया है। आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।